स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel GS Adda में। दोस्तों आज हम Indian Polity में एक नई सीरीज polity के प्रश्नों का भंडारा शुरू करने जा रहे हैं और इस सीरीज का ये सेट वन है। इसमें हम 100 प्लस प्रश्नों को बहुत ही कम समय में Complete करेंगे और प्रत्येक प्रश्न का फुल डिटेल सॉल्यूशन देखेंगे, ठीक है। और शायद ही इससे शानदार प्रैक्टिस आपको पूरे यूट्यूब पर देखने के लिए मिले, तो बहुत ही शानदार तरीके से इसको तैयार किया गया है। तो प्लीज़ वीडियो के अंत तक आप अवश्य बने रहना, यकीनन आपको इस सीरीज के साथ बहुत मज़ा आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। भारतीय राजव्यवस्था की इस सीरीज का ये सेट वन है और इसमें हम देखने वाले हैं हंड्रेड प्लस mcqs। देखिए पहला प्रश्न है आपके सामने, संविधान का प्रारूप कब पूरा हुआ था, यानी संविधान कब बनकर तैयार हुआ था। तो पहला ऑप्शन है आपके सामने 24 जनवरी 1950 को, दूसरा 26 जनवरी 1950 को, तीसरा 26 नवंबर 1950 को, चौथा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो देखिए संविधान हमारा कब बनकर तैयार हुआ था, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। तो इससे जुड़े हुए सभी बिंदुओं पर चर्चा करते हैं। तो पहला पॉइंट है, संविधान सभा द्वारा इसी दिन यानी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान को अंगीकार किया गया था, यानी हमने अपने संविधान को स्वीकार किया था। इसी दिन जो है दोस्तों दो सौ चौरासी सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किए थे, जिसमें आठ महिला सदस्य थी। तो ये दोनों पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, ठीक है। कुल कितने सदस्यों ने हस्ताक्षर किए थे इसी दिन? दो सौ चौरासी सदस्यों ने, जिनमें से आठ महिला सदस्य भी थी। आगे एक मिनट, संविधान को बनने में दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा। तो यानी हमारे संविधान को बनने में कितना समय लगा था? दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन का समय लगा था। संविधान की कुल ग्यारह बैठकें हुई थी। संविधान को बनाने में संविधान सभा के द्वारा कुल ग्यारह बैठकें हुई थी और इसमें जो खर्चा आया था वह चौंसठ लाख रुपए का खर्चा आया था, ठीक है। और आगे देखिए, अंतिम बैठक जो हुई थी संविधान सभा की वह चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हुई थी और इसी दिन दोस्तों चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का प्रथम राष्ट्रपति चुना गया था, ठीक है। इसके दो दिन बाद छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमने अपने संविधान को लागू किया था और तब से हम छब्बीस जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। तो दोस्तों ये रहे इससे इस क्वेश्चन से जुड़े हुए सभी महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक है। एक ही प्रश्न के साथ हमने आठ से नौ प्रश्न जो है Complete कर लिए हैं। इसी तरीके से सभी प्रश्नों के साथ हम डिटेल सॉल्यूशन आगे देखेंगे, ठीक है। तो शायद आपको लग रहा होगा कि इस सीरीज में आपको यकीनन बहुत ही अच्छा कंटेंट मिलने वाला है। तो चलिए आगे चलते हैं दूसरे प्रश्न की ओर।
संविधान का कौन सा भाग नागरिकता के प्रावधानों से संबंधित है, यानी संविधान के किस भाग में नागरिकता का उल्लेख मिलता है? तो पहला है भाग एक, दूसरा भाग दो, तीसरा भाग तीन, चौथा भाग चार। तो बताइए नागरिकता का उल्लेख कौन से भाग में है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन बी, यानी भाग दो। तो भाग दो का संबंध है नागरिकता से। भाग एक की बात करें, सबसे पहले देखिए भारतीय संविधान में कुल जो है तीन सौ पचानवे अनुच्छेद, बाईस भाग एवं बारह अनुसूचियां हैं। ठीक है, अब ये मत कहना कि अब जो है साढ़े चार सौ से ज़्यादा अनुच्छेद हो चुके हैं। हाँ बिल्कुल हो चुके हैं, लेकिन मूल संविधान में जो अनुच्छेद थे तीन सौ पचानवे, काउंटिंग में आज भी तीन सौ पचानवे अनुच्छेद ही हैं। उन्हें जितने भी अनुच्छेद बाद में जोड़े गए हैं उन्हें सब आर्टिकल के तौर पर जोड़ा गया है। ठीक है, ऐसे ही काउंटिंग में जो है बाईस भाग हैं और अब जो है आठ अनुसूचियों से बढ़ के बारह अनुसूचियां हो चुकी हैं। ठीक है, आगे देखिए भाग एक में दिया गया है संघ एवं राज्य क्षेत्र का उल्लेख। तो भाग एक में क्या है, संघ एवं राज्य क्षेत्र। भाग दो में है नागरिकता और भाग तीन में है मौलिक अधिकार। भाग चार में राज्य की नीति निर्देशक तत्व यानी डीपीएसपी और भाग चार क में मौलिक कर्तव्य, इन्हें बाद में जोड़ा गया था क्योंकि इसके आगे देखिए क लगा हुआ है। कहीं भी आपको क ख इस तरीके से आ, कभी भी लगे मिले अनुच्छेद या भाग या किसी में भी, ठीक है, या अनुसूची में, तो यहाँ इसको आप समझ सकते हैं कि यह बाद में संविधान संशोधन के द्वारा इनको ऐड किया गया है। ठीक है, भाग पाँच में है संघ। ठीक है, संघ से संबंधित आ, सारा जो आ, जो आर्टिकल है वह भाग पाँच में आते हैं। भाग छः में राज्य और भाग आठ में संघ शासित प्रदेश। भाग सात को जो है सातवें संविधान संशोधन के द्वारा हटा दिया गया है। ठीक है, भाग नौ में पंचायतें, भाग नौ क में है नगर पालिकाएं और इसके बाद आपको याद रखना है भाग ग्यारह केंद्र राज्य संबंध का उल्लेख करता है भाग ग्यारह, और भाग पंद्रह में है निर्वाचन और भाग सत्रह में याद रखना है आपको राजभाषा। सभी भागों को याद करने की कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों, जितने भाग यहाँ पर मैं आपको करा रहा हूँ अगर आपने इतने भागों को याद कर लिया तो यकीनन इससे बाहर प्रश्न जो आपकी परीक्षा में नहीं जाएगा। और डिटेल में इसको देखने के लिए भाग वाला जो वीडियो लेक्चर है हमने बना दिया है, बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रिक के माध्यम से वहाँ पर आपको Complete कराया गया है। एक बार अगर आपने उस वीडियो को देख लिया तो यकीन करना सभी भागों को आप एक ही बार में याद कर लोगे। ठीक है, तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी प्लेलिस्ट की, वहां से आप विजिट कर सकते हैं हमारी polity की प्लेलिस्ट में। ठीक है, भाग अठारह में है आपात उपबंध और भाग बीस में संविधान संशोधन की प्रक्रिया। तो ये सभी भाग जो है आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान में रखने हैं। ठीक है, चलिए आगे समझते हैं अगला प्रश्न।
मौलिक अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो मौलिक अधिकार हमने किस देश के संविधान से लिए हैं? पहला है अमेरिका, दूसरा ब्रिटेन, तीसरा आयरलैंड, चौथा कनाडा। तो बताइए मौलिक अधिकारों को हमने किस देश के संविधान से लिया है? तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन ए यानी अमेरिका। अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकारों को लिया गया है। देखिए मौलिक अधिकार संविधान के भाग तीन में वर्णित हैं, यानी भाग में पूछा जाए कौन से भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख मिलता है, तो भाग तीन में। ठीक है, मूल संविधान में मौलिक अधिकारों की संख्या सात थी, लेकिन वर्तमान संविधान में मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है? छह है। तो पहले मौलिक अधिकार हमारे कितने थे मूल संविधान में? सात थे, लेकिन अब जो है कितने हैं? छह। एक मूल आ, मूल अधिकार को जो है संविधान से हटा दिया गया है, यानी मौलिक अधिकार से हटा दिया गया है। संपत्ति का अधिकार को अब एक विधिक अधिकार बना दिया गया है, जिसको अब 300 क, अनुच्छेद 300 क में जोड़ दिया गया है। पहले संपत्ति का अधिकार हमारा मौलिक अधिकार हुआ करता था, ठीक है, जब इसकी संख्या सात थी। अब जो है संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया, तो मौलिक अधिकारों की संख्या अब छह बची है। तो यह प्रश्न आपको याद रखना है कि संपत्ति का अधिकार अब एक विधिक अधिकार यानी या कानूनी अधिकार है, जिसे अनुच्छेद तीन सौ क में जोड़ दिया गया है। आगे देखिए, चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया। अगर आपसे परीक्षा में यह पूछा जाए कि संपत्ति के अधिकार को कौन से संविधान संशोधन के द्वारा हटाया गया, तो चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसे हटाया गया। ठीक है, तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है। आइए आगे देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो समता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, तीसरा है हड़ताल का अधिकार, चौथा है धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार। तो इनमें से बताना है कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है, यानी इसमें तीन मौलिक अधिकार हमारे हैं और एक इसमें से मौलिक अधिकार नहीं है। तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों हड़ताल का अधिकार, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर होगा। हड़ताल, ये हड़ताल का अधिकार जो है हमारा मौलिक अधिकार नहीं है। तो आइए समझते हैं मौलिक अधिकार हमारे कौन कौन से हैं। तो पहला है समता का अधिकार, अनुच्छेद 14 से 18 इसके अंदर आते हैं, ठीक है, समता का अधिकार। और दूसरा है स्वतंत्रता का अधिकार, अनुच्छेद 19 से 22 इसके अंदर आते हैं। और तीसरा है शोषण के विरुद्ध अधिकार, अनुच्छेद 23-24 इसके अंदर आते हैं। और चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, अनुच्छेद 25 से 28 तक। और इसके बाद है संस्कृति एवं शिक्षा संबंधी अधिकार, अनुच्छेद 29-30। और इसके बाद संवैधानिक उपचारों का अधिकार, अनुच्छेद 32। तो ये छह मौलिक अधिकार जो है हमें अभी प्राप्त हैं, ठीक है। इसमें से हमने संपत्ति अधिकार को हटा दिया है जो अनुच्छेद 31 में था, ठीक है।
और आगे देखिए, अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब शामिल किए गए? तो इसमें पूछा गया कि मौलिक कर्तव्यों को कब शामिल किया गया था, तो उन्नीस सौ बावन, दूसरा उन्नीस सौ छिहत्तर, तीसरा उन्नीस सौ अठहत्तर, चौथा उन्नीस सौ पिचासी। तो बताइए कब शामिल किया गया था मौलिक कर्तव्यों को? तो देखिए इसका राइट आंसर होगा दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर। तो उन्नीस सौ छिहत्तर में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया। तो आइए इससे जुड़े हुए सभी पॉइंट्स को देखते हैं। पहला है बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। तो यानी उन्नीस सौ छिहत्तर को तो शामिल किया गया था, कौन सा संविधान संशोधन था? बयालीसवां संविधान संशोधन था उन्नीस सौ छिहत्तर में, तो उसके द्वारा मौलिक कर्तव्यों को भारतीय संविधान में शामिल किया गया। अगला पॉइंट, सरदार स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिशों पर इसको शामिल किया गया था। तो कभी पूछा जाए परीक्षा में आपसे कि मौलिक कर्तव्यों को किस समिति की सिफारिशों के सिफारिशों पर जो है भारतीय संविधान में शामिल किया गया, तो सरदार स्वर्ण सिंह समिति। अगला, संविधान के भाग चार क एवं अनुच्छेद इक्यावन क में मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया है। तो कभी पूछा जाए मौलिक कर्तव्यों को किस भाग में जोड़ा गया, तो भाग चार क और अनुच्छेद इक्यावन क। ठीक है, पॉइंट्स, सभी पॉइंट्स जो आपको अच्छे तरीके से ध्यान में रखने हैं। अगला देखते हैं, उन्नीस सौ छिहत्तर में दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था, परंतु वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है। तो यहाँ बड़े ध्यान से आपको देखिए समझना है, उन्नीस सौ छिहत्तर में जो है दस मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया था। इससे पहले हमारे मौलिक कर्तव्य नहीं थे संविधान में। कभी आपसे पूछा जाए मूल संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य थे, तो जीरो, एक भी मौलिक कर्तव्य नहीं था मूल संविधान में। उन्नीस सौ छिहत्तर में हमारे सामने ये आए थे दस मौलिक कर्तव्य जो है इनको जोड़ा गया था, लेकिन आज वर्तमान में मौलिक कर्तव्यों की संख्या ग्यारह है, जिसमें देखें तो ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य को छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो के द्वारा जोड़ा गया। ठीक है, इसे दो हज़ार दो में छियासीवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था, जो कि शिक्षा से संबंधित है। ठीक है, आगे देखिए, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद यह निर्धारित करता है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व किसी न्यायालय द्वारा लागू नहीं किए जा सकते हैं? यानी जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व है वह वाद योग्य नहीं है, यह कौन सा आर्टिकल जो है कहता है? तो पहला अनुच्छेद छत्तीस, दूसरा अनुच्छेद सैंतीस, तीसरा अनुच्छेद अड़तीस, चौथा अनुच्छेद उनतालीस। तो देखिए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो इसका जो राइट आंसर है तो वह है अनुच्छेद सैंतीस। अनुच्छेद सैंतीस कहता है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व वाद योग्य नहीं है, यानी इन्हें न्यायालय के द्वारा लागू नहीं किया जा सकता। नागरिकों के मौलिक अधिकारों का, यानी मौलिक अधिकार नहीं, सॉरी, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को अगर लागू नहीं करे कोई राज्य, तो हमारे देश के जो नागरिक हैं, उस राज्य के जो नागरिक हैं, वह न्यायालय की शरण में नहीं जा सकते हैं। ठीक है, तो ये कहने का मतलब है अनुच्छेद सैंतीस का। तो आइए इससे जुड़े हुए बिंदुओं पर चर्चा करते हैं।
पहला भाग चार, भाग चार में जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का वर्णन मिलता है, जो अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक आर्टिकल जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में शामिल किए जाते हैं। प्रेरित आयरलैंड के संविधान से, यानी राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को किस देश के संविधान से लिया गया है, तो आयरलैंड के संविधान से जो है राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया गया है। उद्देश्य क्या है, तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य है एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। यानी ये कहा गया है कि राज्य का ये आ, ये कर्तव्य है, ये नीति बताई गई है राज्य को कि कोई भी राज्य अगर इन नीति निर्देशक तत्वों को अपने राज्य में लागू करता है तो उसका राज्य जो है ये कल्याणकारी राज्य बनेगा। ठीक है, चलिए आगे समझिए। भारत के राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो ऑप्शन पहला देखिए प्रधानमंत्री, दूसरा है उपराष्ट्रपति, तीसरा है मुख्य न्यायाधीश, चौथा है लोकसभा अध्यक्ष। तो बताइए राष्ट्रपति को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो काफी आसान प्रश्न है, तो इसको आप बता सकते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन सी मुख्य न्यायाधीश, यानी सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश जो है राष्ट्रपति को पद की शपथ दिलाता है। तो आइए यहाँ देखते हैं अनुच्छेद बावन में भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अनुच्छेद बावन ये कहता है। और अनुच्छेद तिरपन का आ, कहता है कि तीनों सेनाओं का प्रमुख एवं कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। अनुच्छेद तिरपन में ये कहा गया है कि जो राष्ट्रपति है वह तीनों सेनाओं का प्रमुख होगा एवं कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। आगे अनुच्छेद साठ शपथ का उल्लेख करता है, राष्ट्रपति की जो शपथ है उसका उल्लेख करता है अनुच्छेद साठ। और अनुच्छेद इकसठ में दिया गया है महाभियोग। राष्ट्रपति को जब हटाया जाता है तो उसके लिए कौन सी प्रक्रिया चलाई जाती है, तो महाभियोग की प्रक्रिया चलाई जाती है, इम्पीचमेंट मोशन इसको कहा जाता है। एक और अनुच्छेद याद रखना है राष्ट्रपति से संबंधित, अनुच्छेद बहत्तर क्षमादान। ठीक है, तो क्षमादान की शक्ति किस आर्टिकल में है? अनुच्छेद बहत्तर में। आगे अनुच्छेद 123 अध्यादेश जारी, तो राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद 123 के तहत अध्यादेश जारी कर सकता है। ठीक है, 35 वर्ष की आयु होनी चाहिए राष्ट्रपति की बनने के लिए जो उम्र है 35 वर्ष होनी चाहिए। ठीक है, और त्याग पत्र जो है राष्ट्रपति किसे देगा? उपराष्ट्रपति को। तो ये सभी पॉइंट राष्ट्रपति से संबंधित आपको अच्छे तरीके से याद रखने हैं। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। एक और देखिए, हाँ सॉरी, पहले राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उनका कार्यकाल था उन्नीस सौ बावन से उन्नीस सौ बासठ तक। ठीक है, सॉरी एक पॉइंट रह गया था। चलिए मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होती है? तो पहला ऑप्शन है राष्ट्रपति, दूसरा है प्रधानमंत्री, तीसरा है लोकसभा, चौथा है राज्यसभा। तो बताइए मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी रहती है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन सी लोकसभा। तो मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो आइए आगे समझते हैं इससे जुड़े हुए पॉइंट्स को। लोकसभा को प्रथम सदन, निम्न सदन या जनता का सदन कहा जाता है। अधिकतम सदस्यों की अगर बात करें लोकसभा के तो वह है 550, क्योंकि पहले पाँच सौ बावन थी, दो एंग्लो इंडियंस को जो है हटा दिया गया है। 550 जो है अधिकतम सदस्य अब रह गए हैं, जिनमें से 530 राज्यों से चुनकर आते हैं और 20 केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर आते हैं। लेकिन वर्तमान सदस्यों की बात करें तो वह है 543, जिसमें 530 राज्यों से चुनकर आते हैं और 13 केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर आते हैं। आगे लोकसभा का सदस्य बनने की उम्र कितनी होती है? तो वह होती है 25 वर्ष। ठीक है, लोकसभा के सदस्य बनने की उम्र कितनी होती है? 25 वर्ष। सबसे अधिक लोकसभा की सीटों की बात करें तो वह है उत्तर प्रदेश में 80 सीटें लोकसभा की हैं। ठीक है, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष की बात की जाए तो प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो वह थे जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर इनका पूरा नाम है। प्रथम महिला लोकसभा स्पीकर यानी लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? तो वह थी मीरा Kumar. आगे कुछ आर्टिकल्स आपको ध्यान में रखने हैं जो बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं। एक मिनट देखिए, राष्ट्रपति अनुच्छेद बावन उल्लेख करता है राष्ट्रपति का, संसद अनुच्छेद उनासी में 79, राज्यसभा अनुच्छेद 80, लोकसभा अनुच्छेद इक्यासी, ये तीनों लगातार हैं। तो देखिए सबसे बड़ी कौन होती है? संसद, तो वह पहले आती है 79। फिर दोनों सदनों में जो उच्च सदन स्थायी सदन होता है वो होता है राज्यसभा, तो वो उसके बाद आती है 80 में। और लोकसभा एक जनता का सदन होता है, निम्न सदन होता है, तो यह आती है अनुच्छेद इक्यासी में सबसे बाद में। ठीक है, इस तरीके से आप याद रख सकते हैं। चलिए आगे समझते हैं। एक धन विधेयक कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो पहला ऑप्शन है केवल राज्यसभा में, दूसरा केवल लोकसभा में, तीसरा संसद के दोनों सदनों में से किसी में भी, चौथा किसी में भी नहीं। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? धन विधेयक कहाँ प्रस्तुत किया जा सकता है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, केवल लोकसभा में। ठीक है, लोकसभा में धन विधेयक को ही प्रस्तुत किया जाता है, राज्यसभा में नहीं। चलिए आगे देखिए कुछ पॉइंट्स को देखते हैं। अनुच्छेद 110 धन विधेयक का उल्लेख करता है, यानी धन विधेयक किस आर्टिकल में दिया गया? अनुच्छेद 110 में। राज्यसभा अधिकतम 14 दिन तक धन विधेयक को रोक सकती है, तो यानी लोकसभा में इसको पेश किया जाता है, राज्यसभा में नहीं पेश किया जाता। राज्यसभा केवल 14 दिन तक, ज़्यादा से ज़्यादा 14 दिन तक धन विधेयक को रोक सकती है।
धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से लोकसभा में प्रस्तुत किए जाते हैं। तो धन विधेयक को लोकसभा में प्रस्तुत करने से पहले राष्ट्रपति की सहमति ली जाती है। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। देखिए बहुत बार ये प्रश्न जो है परीक्षा में पूछा गया है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। कुछ आर्टिकल देखिए, वही संसद 79 में, राज्यसभा अनुच्छेद 80 में, लोकसभा अनुच्छेद 81 में। बार बार आपके सामने ये आर्टिकल आएंगे तो यह आपके दिमाग में जो है फिट हो जाएंगे, कभी भूल नहीं पाओगे आप। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अगला प्रश्न है, भारत में इनमें से कौन सी प्रणाली है? ऑप्शन पहला है संसदीय प्रणाली, दूसरा राष्ट्रपति शासन प्रणाली, तीसरा अर्ध राष्ट्रपति शासन प्रणाली, चौथा वंशानुगत प्रणाली। तो बताइए हमारे यहाँ पर इनमें से कौन सी प्रणाली है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह है ऑप्शन पहला संसदीय प्रणाली। हमारे यहाँ पे संसदीय प्रणाली है जो ब्रिटेन से हमने ली है। ठीक है, तो देखिए इस, इसमें पहला संसदीय प्रणाली से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। तो राष्ट्रपति कार्यपालिका का औपचारिक प्रधान होता है। ये इसकी एक पहचान होती है, एक विशेषता होती है संसदीय प्रणाली की कि राष्ट्रपति जो है कार्यपालिका का औपचारिक प्रधान होता है। वहीं वास्तविक शक्ति जो है मंत्रिपरिषद में निहित होती है। मंत्रिपरिषद में या हम ये कह सकते हैं कि वास्तविक प्रधान कौन होता है? मंत्रिपरिषद का हेड यानी प्रधानमंत्री होता है। ठीक है, और ब्रिटेन के संविधान से प्रेरित है, हमने ब्रिटेन के संविधान से संसदीय प्रणाली को लिया है। अब अन्य विशेषताएं देखते हैं जो संविधान की कुछ अन्य विशेषताएं संसदीय प्रणाली के अलावा। तो जिसमें पहली विशेषता जैसे एकल नागरिकता, तो हमारे यहाँ पे एकल नागरिकता है, हम केवल भारतीय ही होंगे। ठीक है, विशाल एवं लिखित संविधान है हमारा, कठोर एवं लचीलापन का सम्मिश्रण, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है हमारा संविधान, हमारा देश, समाजवादी एवं पंथनिरपेक्ष, संघात्मक शासन व्यवस्था है हमारे यहाँ पर, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष न्यायपालिका है। ये विशेषताओं में जितने भी ये जितने टफ जो टर्म्स दिए गए हैं इन सभी को हमने जो है एक वीडियो लेक्चर में जो विशेषताओं की जो वीडियो लेक्चर है संविधान की विशेषताएं, उसमें सभी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है, एक एक पॉइंट्स को कि प्रभुत्व संपन्न क्या होता है, समाजवादी पंथ निरपेक्ष क्या होता है और कठोर एवं लचीलापन का मतलब क्या होता है। तो एक बार देखना दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर इतना समय नहीं है कि यहाँ एक ही स्लाइड पे जो है इतना सारा आपको बता बताया जा सके, ठीक है। तो वहाँ आप वीडियो देख सकते हैं हमारी, बहुत ही अच्छे तरीके से वहाँ पर समझाया गया है। तो चलिए आगे, संसद द्वारा दल बदल संबंधी कानून किस वर्ष में पारित किया गया था? उन्नीस सौ चौरासी, दूसरा उन्नीस सौ पिचासी, तीसरा उन्नीस सौ छियासी, चौथा उन्नीस सौ अट्ठासी। तो बताइए दल बदल संबंधी कानून जो है किस वर्ष में पारित किया गया था? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह है ऑप्शन बी उन्नीस सौ पिचासी। उन्नीस सौ पिचासी में दल बदल संबंधी कानून जो है पारित किया गया था। आइए समझते हैं। बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी द्वारा, तो दल बदल संबंधी जो कानून आया था वह बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पिचासी के द्वारा आया था। इस कानून के द्वारा सदस्यों के दल बदलने पर अयोग्य घोषित किया जा सकता है। ठीक है, जो दल बदल लेते हैं, जो नेता जो होते हैं अपना फायदे के अनुसार जो है दल को बदल लेते थे पहले, तो अब उन्नीस सौ पचासी के बाद में इस कानून के द्वारा उन सदस्यों के दल बदलने पर उन्हें अयोग्य घोषित किया जा सकता है। अयोग्यता का निर्णय जो है लोकसभा का अध्यक्ष और राज्यसभा के सभापति द्वारा किया जाता है। तो ये बात भी आपको ध्यान में रखनी है कि अयोग्यता का निर्णय कौन करेगा, लोकसभा का अध्यक्ष और राज्यसभा का सभापति सभापति। इसी संविधान संशोधन द्वारा संविधान में अनुसूची दस जोड़ी गई। तो अनुसूची दस आपको याद रखनी है, जो दल बदल संबंधी कानून से ही संबंधित है और बावनवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी के द्वारा उसको जोड़ा गया था। ठीक है, चलिए देखिए दोस्तों, ये सभी जो वीडियो लेक्चर हैं हमने Complete करा दिए हैं, जैसे संविधान के स्रोत, संविधान की अनुसूचियां, संविधान के भाग एवं प्रमुख अनुच्छेद, संविधान की विशेषताएं, संविधान संशोधन। तो प्लीज एक बार देखना दोस्तों, इन वीडियो को देख के आपको ना सारा जो आपका डाउट है वो क्लियर हो जाएगा। तो एक बार देखना, विजिट करना दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। चलिए आगे देखिए, भारतीय संघ में नए राज्य की स्वीकृति कौन देता है? तो ऑप्शन पहला राष्ट्रपति, दूसरा प्रधानमंत्री, तीसरा संसद, चौथा सुप्रीम कोर्ट। तो बताइए भारतीय संघ में जो है नए राज्य की स्वीकृति कौन देता है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वह होगा ऑप्शन सी संसद। तो नए राज्यों की स्वीकृति देता है कौन? संसद। आइए समझिए, भाग पहला, इसमें भारत के राज्य एवं संघ शासित प्रदेश का उल्लेख मिलता है भाग पहले में, जिसमें अनुच्छेद एक से चार आता है। अनुच्छेद एक की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद एक कहता है कि भारत अर्थात इंडिया राज्यों का एक संघ होगा। भारत अर्थात इंडिया राज्यों का एक संघ होगा। वहीं अनुच्छेद दूसरा कहता है कि संसद द्वारा नए राज्यों का प्रवेश एवं गठन। दूसरे अनुच्छेद के तहत संसद को ये शक्ति दी गई है कि वह नए राज्यों का प्रवेश कर सकता है, उनका गठन कर सकता है। अनुच्छेद तीसरा, संसद द्वारा किसी राज्य के क्षेत्र, सीमा या नाम में परिवर्तन की शक्ति, यानी संसद को ये शक्ति है कि वह किसी राज्य के क्षेत्र, उसकी सीमा या उसके नाम में परिवर्तन कर सकती है।
अनुच्छेद चार कहता है कि अनुच्छेद दो एवं अनुच्छेद तीन को अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संविधान संशोधन नहीं माना जाएगा। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि संसद अनुच्छेद दो और तीन में जो भी काम करेगी उसे संविधान संशोधन तीन सौ अड़सठ के तहत नहीं माना जाएगा, या साधारण विधेयक के तहत इस प्रक्रिया को हम पूर्ण कर सकते हैं। ठीक है, आगे देखिए, संसद कौन से आर्टिकल में है? 79 में है। राज्यसभा अनुच्छेद 80 में, लोकसभा अनुच्छेद इक्यासी में। ठीक है, तो अब जो है आपको ये तीनों आर्टिकल जो है अच्छे से याद हो गए होंगे। आगे देखिए अगला प्रश्न, किस सभा का अध्यक्ष उसका अध्यक्ष नहीं होता है, सॉरी उसका सदस्य नहीं होता है? तो किस सभा का अध्यक्ष जो है उसका सदस्य नहीं होता है? तो राज्यसभा, लोकसभा, विधानसभा, विधान परिषद। तो बताइए, तो यहाँ पर देखिए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? वह होगा राज्यसभा। क्यों? राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है उसका सदस्य राज्यसभा का सदस्य नहीं होता है। देखिए उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, हम अध्यक्ष कह सकते हैं, वैसे सभापति इसको कहा जाता है। राज्यसभा का जो अध्यक्ष होता है उसे सभापति कहा जाता है। तो सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति जो है राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। पदेन शब्द का आ, मतलब या अर्थ ये है कि किसी अन्य पद पर नियुक्ति होने के बावजूद अतिरिक्त कार्यभार सौंपना, यानी राष्ट्रपति का जो चुनाव होता है, उपराष्ट्रपति का जो चुनाव होता है वह उपराष्ट्रपति के पद पर होता है, लेकिन उसे राज्यसभा का सभापति नियुक्त किया जाता है, इसलिए इसको हम बोलते हैं पदेन, यानी चुना किसी और के पद के लिए गया है और काम कोई और सौंप दिया जाए। ठीक है, आगे राज्यसभा से जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण बिंदु यहाँ पर देखते हैं। राज्यसभा को उच्च सदन या द्वितीय सदन कहा जाता है। अधिकतम सदस्यों की बात करें तो राज्यसभा में अधिकतम सदस्य हैं ढाई सौ और वर्तमान सदस्य हैं दो सौ पैंतालीस। ठीक है, और आगे देखिए राज्यसभा धन विधेयक को चौदह दिन तक रोक सकती है, हमने अभी पीछे देखा था। सर्वाधिक राज्यसभा सीटों की बात करें तो वह कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। कितनी? इकतीस। हमने लोकसभा सीट भी देखी थी, सर्वाधिक कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में अस्सी, और राज्यसभा की सीट भी कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। यहाँ देखिए राज्यसभा अनुच्छेद अस्सी में है, लोकसभा अनुच्छेद इक्यासी में है और विधानसभा अनुच्छेद एक सौ सत्तर में और विधान परिषद अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में। चारों ऑप्शन हमने यहाँ पर देख लिए हैं। विधानसभा विधान परिषद को आप ध्यान में रखना एक सौ सत्तर में और विधान परिषद की संरचना जो है अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर में है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न, भारत में उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो हाई कोर्ट के न्यायाधीश की बात हो रही है, तो पहला ऑप्शन है राज्य का राज्यपाल, दूसरा राष्ट्रपति, तीसरा भारत का मुख्य न्यायाधीश, चौथा उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। तो यहाँ देखिए इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश को पद की शपथ कौन दिलाता है? तो इसका आंसर है ऑप्शन ए, उस राज्य का जो है राज्यपाल। जिस राज्य का हाई कोर्ट है उस राज्य का राज्यपाल जो है न्यायाधीश को पद की शपथ दिलाता है। आगे देखिए, उच्च न्यायालय से संबंधित पॉइंट्स को समझते हैं। सर्वप्रथम जो गठन हुआ था उच्च न्यायालय का, हाई कोर्ट का, वो अठारह सौ बासठ में हुआ था ब्रिटिश शासन के तहत, जो तीन जगह पर हुआ था, कलकत्ता, मद्रास, बम्बई। तो कलकत्ता हाई कोर्ट बना था, मद्रास हाई कोर्ट और बम्बई हाई कोर्ट। ठीक है, आगे अनुच्छेद 214 में हमारे संविधान में हाई कोर्ट का वर्णन मिलता है। न्यायाधीशों का कार्यकाल की बात करें तो बासठ वर्ष होता है और सुप्रीम कोर्ट का पैंसठ वर्ष होता है दोस्तों। ठीक है, और हाई कोर्ट हाई कोर्ट के न्यायाधीशों का बासठ वर्ष। वर्तमान में कुल उच्च न्यायालय की बात करें तो टोटल हो चुके हैं पच्चीस, जो कि नवीनतम हमारा पच्चीसवां जो बना था वह है आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट। पच्चीसवां कौन सा बना? आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट। ठीक है, कुछ राज्यपाल से संबंधित प्रश्नों को यहाँ पर देखते हैं। राज्यपाल, राज्य का राज्यपाल से संबंधित यहाँ पर ऑप्शन आया था। ठीक है, तो राज्यपाल का जो उल्लेख मिलता है अनुच्छेद एक सौ तिरपन में कहा गया है कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल होगा। आगे चल के संविधान संशोधन हुआ था, उसमें फिर बोला गया था कि प्रत्येक राज्य का एक राज्यपाल के अतिरिक्त जो है दो या दो से अधिक राज्यों का एक राज्यपाल हो सकता है। ठीक है, तो ये एक सौ तिरपन में ही है ये उल्लेख भी। आगे एक सौ चौवन में कहा गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी। ठीक है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी। एक सौ पचपन अनुच्छेद कहता है कि राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। अनुच्छेद एक सौ उनसठ और याद रखना है तो राज्यपाल की शपथ का जो उल्लेख करता है। हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा राज्यपाल को शपथ दिलाई जाती है। तो यानी इनका जो है उल्टा होता है, मुख्य न्यायाधीश को शपथ कौन दिलाता है? हाईकोर्ट के राज्यपाल, और राज्यपाल को कौन दिलाता है? मुख्य न्यायाधीश। तो बड़े ध्यान में रखना है ये प्रश्न जो है अच्छे से। यहाँ पर राष्ट्रपति जो आंसर करके चले चले आते हैं बच्चे, ज़्यादातर ऐसा होता है। ठीक है, चलिए आगे देखिए। अगला प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत राज्य विधान परिषद बनाई या समाप्त की जा सकती है? तो राज्य विधान परिषद जो है कौन से आर्टिकल के तहत जो बनाई या समाप्त की जा सकती है? तो अनुच्छेद एक सौ अड़सठ, दूसरा अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, तीसरा अनुच्छेद एक सौ सत्तर, चौथा अनुच्छेद एक सौ इकहत्तर। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? तो यहाँ देखिए, इसका राइट आंसर है दोस्तों अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर। तो राज्य विधान परिषद की संरचना या समाप्ति किसके द्वारा होती है? संरचना नहीं, सॉरी, गठन या समाप्ति किसके द्वारा होती है? अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के द्वारा। अनुच्छेद एक सौ अड़सठ में कहा गया है राज्य विधानमंडल, ठीक है, राज्य विधानमंडल का उल्लेख कौन करता है? अनुच्छेद एक सौ अड़सठ।
अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर राज्य विधान परिषद का सृजन एवं विघटन, यानी किसी राज्य में राज्य विधान परिषद का सृजन करना है या उसका विघटन है, उसे समाप्त करना है, यह अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर में है। वहीं अनुच्छेद 170 में राज्य विधानसभा की संरचना और अनुच्छेद 171 में विधान परिषद की संरचना। देखिए विधान परिषद से संबंधित दो आर्टिकल हैं, एक सौ उनहत्तर जो उसके सृजन और विघटन की बात करता है, अनुच्छेद 171 जो उस राज्य की विधान परिषद की संरचना की बात करता है। ठीक है, कितनी सीटें होंगी और क्या क्या काम होगा, किस तरीके से जो काम करेगी विधान परिषद जो है उस राज्य में। ठीक है, आगे देखिए अगला प्रश्न, राज्य विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या क्या है? तो राज्य की विधानसभा के सदस्यों की अधिकतम निर्धारित संख्या क्या है? तो ऑप्शन ए पाँच सौ पचास, दूसरा है पाँच सौ, तीसरा छः सौ, चौथा पाँच सौ बावन। तो अधिकतम सदस्य कितने होते हैं आ, किसी राज्य की विधानसभा के लिए? तो वह होते हैं ऑप्शन बी पाँच सौ। ठीक है, अनुच्छेद 170 में राज्य विधानसभा की संरचना का उल्लेख मिलता है। अनुच्छेद एक सौ सत्तर के बाद अगला पॉइंट देखना है, अधिकतम सदस्य कितने होते हैं? 500 और न्यूनतम सदस्य होते हैं 60, यानी किसी भी राज्य की विधानसभा में 60 से आ, कम सदस्य जो है नहीं हो सकते। आगे सर्वाधिक सदस्य जो है उत्तर प्रदेश की विधानसभा में है 403। विधान सभा का सदस्य बनने की आयु कितनी है? 25 वर्ष, जो एमएलए की जो आयु होती है विधानसभा सदस्य को बोला जाता है। ठीक है, तो वह कितनी है? 25 वर्ष। निर्वाचन कैसे होता है? प्रत्यक्ष रूप से जनता के द्वारा निर्वाचन होता है, हम लोग ही वोट डालते हैं, ठीक है, विधानसभा के सदस्यों के लिए। और कार्यकाल होता है इसका पाँच वर्ष। विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है? सामान्यतः पाँच वर्ष होता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा विषय केंद्रीय सूची में नहीं है? तो तीन तरह की सूचियां हैं, ठीक है, केंद्रीय सूची यानी संघ सूची भी बोलते हैं इसको, राज्य सूची और समवर्ती सूची। तो देखिए, तो केंद्रीय सूची यानी संघ सूची का विषय कौन सा नहीं है? जनगणना, दूसरा बैंकिंग, तीसरा मजदूर संगठन, चौथा बीमा। तो देखिए जो बड़े बड़े जो विषय होते हैं वह संघ सूची में रखे जाते हैं। तो इसका राइट आंसर आपको शायद नजर आ गया होगा। तो इसका राइट आंसर है मजदूर संगठन, या केंद्रीय सूची यानी संघ सूची का विषय नहीं है। समझिए आगे, अनुसूची सात के अंदर हमारी बारह अनुसूचियां हैं। बारह अनुसूचियों में से अनुसूची सात में हमारी तीन सूचियां दी गई हैं जो केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का बंटवारा करती हैं। संघ सूची जिसमें सौ विषय हैं वर्तमान में, राज्य सूची जिसमें इकसठ विषय हैं और समवर्ती सूची जिसमें अभी बावन विषय हैं। ठीक है, यहाँ पर अगर हम महत्वपूर्ण कुछ प्रमुख विषयों की बात करें तो यहाँ देखिए, संघ सूची में कौन कौन से विषय आते हैं? जैसे नागरिकता, बीमा, बैंक, परमाणु ऊर्जा, जनगणना, रेलवे, संचार, रक्षा, यानी बड़े बड़े जो मुद्दे हैं, जो विषय हैं, वह संघ सूची में आते हैं। इन पर कानून बनाने का अधिकार संसद यानी केंद्रीय सरकार को है। दूसरा राज्य सूची। राज्य सूची में देखिए पुलिस, हर प्रत्येक राज्य की पुलिस अलग होती है। सिंचाई, स्थानीय सुशासन, विद्युत पर कर, पशुपालन, शराब, ये सब राज्य सूची के विषय हैं। वहीं समवर्ती सूची जिस पर दोनों कानून बना सकते हैं, शिक्षा, वन, विवाह व तलाक, वन्य जीवों का संरक्षण, बाट माप, ये सब किसमें आते हैं? समवर्ती सूची में आते हैं। ठीक है, तो याद रखना दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं। भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो देखिए पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा किस संविधान संशोधन के तहत दिया गया था? तो पहला है इकहत्तर में, दूसरा बहत्तर में, तीसरा तिहत्तर में, चौथा चौहत्तर में। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया। तो इससे जुड़े हुए महत्वपूर्ण बिंदुओं पर आइए चर्चा करते हैं। तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में यह आया था, बानवे में आया था, तिरानवे में ये लागू हुआ था। ठीक है, और भाग नौ जोड़ा गया था। ठीक है, सम, भाग नौ का संबंध किससे है? पंचायती राज व्यवस्था से है। और अनुच्छेद 243 से 243 ओ पंचायती राज व्यवस्था में आते हैं। ग्यारहवीं अनुसूची इसके द्वारा जोड़ी गई थी तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। ग्यारहवीं अनुसूची में क्या है? तो पंचायती राज है और इसमें उनतीस विषय जोड़े गए थे ग्यारहवीं अनुसूची में। तो याद रखना नौ दो ग्यारह, तो ग्यारहवीं अनुसूची में कितने विषय हैं? उनतीस विषय हैं। चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम आया था उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में, दोनों साथ में आए थे। इसके द्वारा भाग नौ का जोड़ा गया था और नगर पालिका से ये संबंधित है या पंचायती राज से संबंधित है। यह चौहत्तरवां संविधान संशोधन नगर पालिका से संबंधित है जिसमें भाग नौ का जोड़ा गया था। और अनुच्छेद की बात करें तो इससे आगे के अनुच्छेद यानी दो सौ तैंतालीस ओ से, ओ से नहीं सॉरी ओ गलत मिस्टेक हो गई है, पी से दो सौ तैंतालीस जेड जी तक इसमें शामिल किए जाते हैं। ओ तो पिछले वाले में ही आ जाता है, तो पी से जेड जी, दो सौ तैंतालीस पी से दो सौ तैंतालीस जेड जी इसमें अनुच्छेद शामिल किए जाते हैं। बारहवीं अनुसूची को जोड़ा गया था इस चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा, यानी बारहवीं अनुसूची में पूछा जाए क्या है तो नगर पालिका का प्रावधान इसमें मिलता है। इसमें अठारह विषय जोड़े गए थे। कितने विषय जोड़े गए थे? अठारह विषय इसमें जोड़े गए थे। ठीक है, तो सभी प्रश्नों को जो है आप अच्छे से ध्यान में रखना। चलिए निम्नलिखित में से कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? तो देखिए संसदीय समिति यहाँ पर दी गई है आपको, इसमें पूछा गया है सबसे बड़ी संसदीय समिति कौन सी है? तो पहला लोक लेखा समिति, दूसरा प्राक्कलन समिति, तीसरा सरकारी उपक्रम समिति, चौथा याचिका समिति। तो दो तरह की समितियां होती हैं दोस्तों, आ, कुछ स्थायी समितियां होती हैं, कुछ तदर्थ समितियां होती हैं, यानी कुछ परमानेंट हैं, कुछ तदर्थ यानी आवश्यकता के अनुसार उन्हें गठित किया जाता है। तो ये जो आपके सामने दी गई हैं इनमें से तीन जो है ये परमानेंट यानी स्थायी समिति हैं। तो इनमें सबसे बड़ी संसदीय समिति कौन सी है? तो वह है प्राक्कलन समिति। तो आइए एक एक करके सभी समितियों को जो परमानेंट जो समितियां हैं उन्हें समझते हैं। सबसे पहले लोक लेखा समिति। लोक लेखा समिति की बात करें तो लोक लेखा समिति में लोकसभा से पंद्रह सदस्य और राज्यसभा से सात सदस्य होते हैं। तो कुल सदस्यों की संख्या इसमें कितनी होती है? बाईस। तो बाईस सदस्य होते हैं लोक लेखा समिति में। और इसके काम की अगर बात करें तो इसका काम क्या होता है? तो इसका काम है कैग की रिपोर्ट पर विचार करना। जो कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल होता है, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, उसकी रिपोर्ट पर विचार करने का काम करती है लोक लेखा समिति। तो पहली समिति कंप्लीट हो गई होगी। आगे दूसरी देखते हैं प्राक्कलन समिति। तो प्राक्कलन समिति में भी लोकसभा से तीस सदस्य होते हैं और राज्यसभा से कोई सदस्य नहीं होता है। तो कुल सदस्यों की संख्या होती है तीस। ये सबसे बड़ी समिति होगी। देखिए इससे तीस सबसे अधिक सदस्य इसी में होते हैं। प्राक्कलन समिति की बात करें इसका काम क्या होता है? तो इसका काम है वार्षिक बजट से संबंधित ये काम करती है। जो वर्ष में जो बजट पेश किया जाता है उससे संबंधित काम कौन करती है? प्राक्कलन समिति। ठीक है। सरकारी उपक्रम समिति की बात करें तो सरकारी उपक्रम समिति में भी लोकसभा से पंद्रह सदस्य और राज्यसभा से सात सदस्य होते हैं। तो कुल सदस्य इसमें बाईस होते हैं। ठीक है। और इसके काम की अगर बात करें तो सरकारी उपक्रम समिति का काम होता है सार्वजनिक उद्यमों के द्वारा खर्च किए गए पैसों की जांच करना। जो सार्वजनिक उद्यम हैं उनके द्वारा जो पैसे खर्च किए गए हैं उनके पैसों की जांच करना। ठीक है। चलिए तो ये थे आज के प्रश्न जो है। कैसा लगा वीडियो लेक्चर कमेंट करके जरूर बताना दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पर प्रेस करना जिससे कि समय से आपको नोटिफिकेशन मिल सके। दोस्तों में शेयर करना दोस्तों, ठीक है। और कमेंट करके बताना जरूर कि यह वीडियो लेक्चर आपको पहला कैसा लगा। और पीडीएफ वगैरह जो भी चाहिए आपको तो हमारे Telegram Channel के साथ आप जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।